इससे पूर्व के लेक्चर में हमने लोकतांत्रिक एवं समाजवादी समाज क्या है, उनकी विशेषताएँ, भारत एक लोकतांत्रिक समाजवादी समाज, लोकतांत्रिक समाजवादी समाज में प्रशासनिक संस्थाएँ आदि की चर्चा की। उसी के क्रम में आगे आज हम लोकतांत्रिक समाजवादी समाज में प्रशासनिक संस्थाओं की भूमिका का अध्ययन करेंगे। लोकतांत्रिक समाजवादी समाज में प्रशासनिक संस्थाओं की भूमिका व्यापक होती है। एक और लोकतांत्रिक मूल्यों की स्थापना के लिए प्रशासनिक संस्थाएँ विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं का क्रियान्वयन करती हैं। दूसरी तरफ समाजवादी मूल्यों की प्राप्ति के लिए उत्पादन के साधनों पर नियंत्रण रखती हैं। एक लोकतांत्रिक समाजवादी समाज में प्रशासनिक संस्थाओं की भूमिका को निम्न रूप में समझ सकते हैं। राज्य का स्वरूप कैसा भी हो, प्रत्येक स्थिति में राज्य के कुछ अनिवार्य कार्य होते हैं। प्रशासनिक संस्थाओं द्वारा इन अनिवार्य कार्यों का निष्पादन किया जाता है। प्रशासनिक संस्थाओं के प्रथम अनिवार्य कार्यों में आंतरिक शांति व्यवस्था बनाए रखना तथा विदेशी आक्रमण से रक्षा को मान सकते हैं। सेना तथा पुलिस से संबंधित संस्थाएँ इन कार्यों का निष्पादन करती हैं। प्रशासनिक संस्थाओं के अनिवार्य कार्यों की श्रेणी में आने वाले दूसरे वे कार्य हैं जिनका संबंध राज्य तथा उसके निवासियों के पारस्परिक संबंधों से होता है। इस दायित्व की पूर्ति हेतु प्रशासनिक संस्थाएँ कानून एवं नियमों के निर्माण, निरूपण एवं उनके निष्पादन में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करती हैं। उदाहरण के लिए अभी हाल में चीन ने लद्दाख क्षेत्र में भारतीय सीमा पर घुसपैठ करने की कोशिश की, जिसका भारतीय सेनाओं ने मुंहतोड़ जवाब दिया, करारा जवाब दिया। अभी हम कोविड नाइन्टीन की महामारी के दौर से गुजर रहे हैं, जिसमें हमारी पुलिस सर्विसेज द्वारा आंतरिक शांति व्यवस्था बनाए रखने हेतु जी तोड़ मेहनत की जा रही है, जिसे हम पुलिस को कोरोना योद्धा के रूप में नमन कर रहे हैं, सम्मानित कर रहे हैं। कितनी माइग्रेंट लेबर एक राज्य से दूसरे राज्य में गई थी, उनकी सुचारू रूप से अपने गंतव्य स्थानों पर पहुँचाने में पुलिस का पूर्ण सहयोग रहा। सामाजिक विकास के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु भी प्रशासनिक संस्थाएँ विभिन्न सेवाओं को नागरिकों तक पहुंचाती हैं। नागरिकों के शैक्षणिक विकास के लिए शैक्षणिक वातावरण निर्मित किया जाता है, अर्थात विभिन्न शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना व निर्माण किया जाता है तथा एक न्यूनतम स्तर तक निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था भी की जाती है। समाज में व्याप्त विभिन्न बुराइयों को नियंत्रित करने का दायित्व भी प्रशासनिक संस्थाओं को होता है। अभी भी समाज में बाल विवाह, दहेज प्रथा, छुआछूत, मृत्यु भोज, जाति भेदभाव, लिंग के आधार पर भेदभाव आदि कुरीतियाँ हैं। उनको कम करने, ख़त्म करने के लिए हमारी प्रशासनिक संस्थाएँ लगातार प्रयासरत हैं। ये संस्थाएँ विभिन्न सामाजिक नियमों व कानूनों को क्रियान्वित करती हैं। सामाजिक विकास की दृष्टि से ये संस्थाएँ समाज के कमज़ोर व पिछड़े वर्गों के उत्थान के लिए विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं का न केवल निर्माण करती हैं, अपितु उनका संचालन भी करती हैं। आर्थिक विकास के उद्देश्य से प्रशासनिक संस्थाएँ न केवल अर्थव्यवस्था का संचालन करती हैं, अपितु विभिन्न आर्थिक सिद्धांतों की खोज करके उन्हें क्रियान्वित भी करती हैं। नियोजित अर्थव्यवस्था के अंतर्गत प्रशासनिक संस्थाएँ दीर्घकालीन व अल्पकालीन योजनाएँ निर्मित करती हैं। इस योजनाओं के माध्यम से आर्थिक विकास की गति को नियमित किया जाता है। भारत में पूर्ववर्ती योजना आयोग और अब नीति आयोग नामक प्रशासनिक संस्था इस कार्य हेतु उत्तरदायी है। इसके अतिरिक्त विभिन्न संस्थाएँ देश में उपलब्ध आर्थिक साधनों का पता लगाती हैं। उपलब्ध साधनों का अधिकतम उपयोग करने के उद्देश्य से प्रशासनिक संस्थाएँ विभिन्न अनुसंधानों, शोधों के माध्यम से इस नतीजों, इनके नतीजों की सहायता से आर्थिक नीतियों का निरूपण करती हैं। अभी भी कोविड नाइन्टीन में भारत की अर्थव्यवस्था बुरी तरह प्रभावित हुई। इस हेतु भारत सरकार ने 20 लाख करोड़ का आर्थिक पैकेज घोषित किया है। ग्रामीण क्षेत्र में रोज़गार को बढ़ावा देने के लिए महानरेगा योजना के बजट में चालीस हज़ार करोड़ की वृद्धि की गई है, जिससे ग्रामीण क्षेत्र के रोज़गार के अवसरों में वृद्धि की जा सके। देश के 116 जिलों के लिए जहाँ प्रवासी श्रमिक अधिक मात्रा में आए हैं, उनके लिए पचास हज़ार करोड़ के बजट से 25 योजनाएँ शुरू की गई हैं। इससे हम ये समझ सकते हैं कि लोकतांत्रिक समाजवादी समाज में आर्थिक विकास के लिए प्रशासनिक संस्थाएँ समय की आवश्यकता के अनुसार निरंतर क्रियाशील रहती हैं। अतः एक लोकतांत्रिक समाजवादी समाज में प्रशासन तंत्र आर्थिक विकास का सशक्त वाहक कहा जा सकता है। राष्ट्र में लोकतांत्रिक मूल्यों की रक्षा तभी संभव है जब उस राष्ट्र का राजनीतिक विकास हो।
और उस राष्ट्र में समाजवाद लाने और वंचित वर्गों के विकास के लिए ये आवश्यक है कि राष्ट्र के प्रत्येक नागरिक को राजनीतिक न्याय भी उपलब्ध हो। इस प्रकार लोकतंत्र व समाजवाद दोनों व्यवस्थाओं में राजनीतिक विकास को आवश्यक तत्व माना जाता है। इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु प्रशासनिक संस्थाएँ विभिन्न स्तरों पर निर्वाचन की व्यवस्था करती हैं। निर्वाचन कार्य निष्पक्ष हो, इसके लिए संबंधित संस्थाओं द्वारा समय समय पर विभिन्न नियम बनाए जाते हैं। उन नियमों की पालना भी सुनिश्चित करवाई जाती है। इसके अतिरिक्त इन संस्थाओं पर यह दायित्व भी होता है, ये रेस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है कि वह ऐसे कार्य करें जिससे प्रत्येक व्यक्ति की राजनीति में सक्रिय भागीदारी सुनिश्चित हो। इस प्रकार एक लोकतांत्रिक समाजवादी समाज में प्रशासनिक संस्थाएँ राजनीतिक विकास के लिए जनता की अधिकतम भागीदारी हेतु विभिन्न कार्य निष्पादित करती हैं। प्रशासनिक संस्थाओं द्वारा कई अन्य कार्य किए जाते हैं, जैसे नागरिकों की सुविधाएँ हेतु ये संस्थाएँ प्रमुख उद्योगों का संचालन स्वयं करती हैं, क्योंकि नागरिकों को श्रेष्ठतम सुविधाएँ देने के लिए इन पर राज्य का नियंत्रण आवश्यक है, जैसे यातायात के साधनों का संचालन, जल प्रबंध, दूरसंचार, टेलीफोन की सुविधा, अस्पतालों का संचालन व प्रबंध आदि। लोकतांत्रिक समाजवादी समाज में प्रशासनिक संस्थाओं की भूमिका के अध्ययन से हम यही स्पष्ट कर सकते हैं या यही स्पष्ट होता है कि ऐसे समाज में प्रशासनिक संस्थाओं की भूमिका अत्यधिक व्यापक एवं बहुआयामी होती है। Thank you.